नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं लेकर कार्यक्रम ज्योतिष जिज्ञासा, एक ऐसा कार्यक्रम जहां मैं आपकी जन्म कुंडली से संबंधित प्रश्नों का जवाब देता हूं। जी हां, इस कार्यक्रम में पिछले सप्ताह बदलाव की घोषणा मैंने की थी, लेकिन कहते हैं कि जो जनता की इच्छा जनता जनार्दन है, वो जो कहे वही मान्य। आप लोगों में से ज्यादातर लोगों ने कहा नहीं, हमें हमारा ये कार्यक्रम इसी रूप में हमें पसंद है, यहां पर हमारी जन्म कुंडली से संबंधित छोटे प्रश्नों का हमें जवाब मिल जाता है। अच्छी बात, आप जिसमें भी संतुष्ट रहें वही किया जाएगा। तो चलिए, कार्यक्रम उसी रूप में है, बस अंतर इतना है कि कुछ दर्शकों ने कुछ सार्वभौमिक प्रश्न भी किए हैं, उन्हें भी लिया गया है। आगे से अगर कोई सार्वभौमिक प्रश्न ज्योतिष जिज्ञासा में करता है तो वो लिया जाएगा, और जन्म कुंडली से संबंधित जैसा जैसा आपने कहा, जैसी आपकी मांग है, वो मांग भी यथावत जारी रहेगी। यानी कि आपकी जन्म कुंडली से संबंधित जो प्रश्न है वो आपको उसका जवाब दिया जाएगा। सबसे पहला प्रश्न है संजय शर्मा जी का। इन्होंने पूछा है, इन्होंने तीन प्रश्न पूछा है। मीन लग्न में गुरु लाभ भाव में वक्री हो तो क्या उनका रत्न धारण किया जा सकता है? देखा जाए तो मीन लग्न में मकर राशि होगी लाभ भाव में, और लग्नेश बनकर के लाभ भाव में बैठे हैं, ये बहुत बड़ा प्लस पॉइंट, परंतु नीच राशि में है। सो अगर उनका नीचत्व भंग नहीं हो रहा है तो रत्न धारण करना उचित नहीं होगा। अगर नीचत्व भंग हो रहा है तो आप रत्न बड़े प्रेम से धारण कर सकते हैं। अगला इन्होंने पूछा है, धनुलग्न में गुरु आठवें भाव में उच्च के हों तो क्या उन्हें अष्टम का दोष नहीं लगेगा? लग्नेश को अष्टम का दोष नहीं लगता, परंतु मैंने सदैव कहा एक दुर्योग बनता है अवयोग, जिसके चलते जातक को जीवन काल में, जातक को जीवन काल में जीविकोपार्जन में संघर्ष करना पड़ जाता है, परेशानी हो जाती है। उच्च के गुरु की दृष्टि धन भाव पर पड़ेगी, जैसा आपने कहा उच्च के गुरु अष्टम में बैठे हैं, उनकी दृष्टि धन भाव पर पड़ेगी, धन के वो कारक हैं, अपनी पार्श्वगामिनी दृष्टि से लग्न को भी बलि करेंगे, सो बढ़िया है। अवयोग होगा जो कार्य क्षेत्र में कष्ट लाता है, वैसे लग्नेश को अष्टम का दोष नहीं होता। कोई भी ग्रह द्वारा अगर पंच महापुरुष योग लगाया जाए परंतु वह ग्रह वक्री हो तो कैसा फल देगा? उदाहरण से लीजिए, अगर धनु अथवा मीन लग्न की कुंडली है और देवगुरु लग्न में ही अथवा चतुर्थ में, धनु लग्न में चतुर्थ में बैठे हों तो हंस महापुरुष योग बना, परंतु देवगुरु वक्री हैं तो ये उनका वक्रत्व बिल्कुल श्रेष्ठ है। मेष लग्न की कुंडली है, कर्क लग्न की कुंडली है, सिंह लग्न की कुंडली है। ऐसे लग्नों में अगर इनसे संबंधित ग्रह यानी गुरु अथवा मंगल अगर ये महापुरुष योग बना रहे हैं वक्री होकर के भी, तो ये महापुरुष योग श्रेष्ठ फल प्रदायक होगा। तो वहीं वृषभ लग्न की कुंडली है अथवा मिथुन की है, तुला इत्यादि की है, मकर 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 और कुंभ की, तो वहां पर शनि अगर महापुरुष बना रहे हैं, बुध महापुरुष बना रहे हैं, शुक्र महापुरुष बना रहे हैं, तो वो अत्यंत श्रेष्ठ है। ठीक इसके विपरीत लग्नों में अगर ग्रह महापुरुष योग बनाकर के वक्री हो रहा है तो प्रभाव में बहुत न्यूनता आ जाएगी, कमी आ जाएगी। प्रज्ञा कौशिक जी ने पूछा है, यदि वृश्चिक लग्न में अष्टम भाव में मंगल 20 डिग्री और शुक्र 15 डिग्री की युति है और शनि की नौवीं, शनि की नौ शनि नौ डिग्री पर तीसरी दृष्टि हो तो क्या मूंगा पहना जा सकता है? तो शनि की तीसरी दृष्टि तभी होगी जब शनि षष्ठम में बैठे होंगे। देखिए, एक बात आपको बता दूं कि वृश्चिक लग्न में लग्नेश अष्टम में बैठे और शनि से दृष्ट हो गए, ये चोट चपेट, एक्सीडेंट, घटना, दुर्घटना इत्यादि की सूचना को दर्शाता है। मूंगा पहनना मेरे हिसाब से ठीक नहीं होगा, बल्कि चोट चपेट की घटनाओं को यह बढ़ावा दे देगा। शिवम कडू जी ने पूछा है, योग कारक शुक्र कुंडली में सिंह राशि में वर्गोत्तम हो पर चलित कुंडली में नीच के हो तो क्या फल देंगे? इन्होंने आगे लिखा, मिथुन की बात ये कर रहे हैं। योग कारक शुक्र कुंडली में सिंह राशि में वर्गोत्तम हो पर चलित कुंडली में नीच का फल हो रहा हो तो कैसा, नीच के हो तो क्या फल देंगे? देखिए, मैं सदैव क्या कहा करता हूं, योग और दुर्योग की गणना केवल और केवल जन्मांक चक्र से करिए, चाहे वो वर्गोत्तमी योग बना रहे हो या कोई भी योग, केवल जन्मांक में देखिए, चलित में नहीं। चलित ये कहना चाहता है कि ग्रह का जो प्रभाव मिल रहा है वो फलाने भाव का मिल रहा है, तो योग की गणना कर सकते हैं, लेकिन चलित में नीच की, नीच का वो फल दे रहे हैं, सो प्रभाव में न्यूनता आ जाएगी। वर्गोत्तमी ग्रह तो है लेकिन उसका प्रभाव न्यून है, वो संपूर्ण प्रभाव नहीं दे पा रहा है बस। लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि उसकी हम नीच की गणना करेंगे, गणना तो वर्गोत्तमी ही करेंगे। संदीप आर्यल जी ने पूछा है, तुला लग्न के कुंडली में शनि मेष राशि में नीच के होते हैं और मेष राशि का स्वामी मंगल मकर राशि में उच्च के होते हैं, तो यदि शनि केंद्र में हो तो नीच भंग का नियम लागू होगा? तुला लग्न की कुंडली में शनि मेष राशि में नीच के होते हैं, नहीं, तुला लग्न में नहीं, हर लग्न में शनि मेष राशि में नीच के होते हैं, यह बात सत्य है। और आपका कहना है कि मेष राशि का स्वामी मंगल मकर राशि में उच्च का हो, तो सीधी सी बात है परिवर्तन हो जाएगा और इस तरह के परिवर्तन में निसंदेह नीच भंग हो जाएगा, तो निसंदेह नीच भंग का नियम लागू होगा। जनक राज शर्मा जी ने पूछा है, कुंभ लग्न में द्वितीय भाव में शुक्र उच्च के हैं ठीक है, द्वादश भाव में बैठे SHANI KI DRISHTI उन पर है, पर शनि सूर्य से अस्त भी हैं, तो अष्टम में बैठे गुरु की, और आगे इन्होंने कहा कि अष्टम में बैठे गुरु की भी दृष्टि शुक्र पर है, तो कैसा फल जातक को मिलेगा। मैंने बताया था कि अष्टम, अ, अस्त की स्थिति क्या है। जैसे समझिए, बहुत ज्यादा तीव्र लाइट जल रहा हो, बहुत ज्यादा, तो आंखों का चौंधिया जाना हो जाता है, तो अस्त ग्रह की आंखें भी वैसे ही हो जाती हैं, चौंधिया जाती हैं। सीधी सी बात है, उनके पास भी क्षमता है प्रकाश का, लेकिन सूर्य के प्रकाश में सभी विलीन हो जाते हैं, तो उनकी दृष्टि भी थोड़ी कमजोर हो जाती है, वो संपूर्ण दृष्टि से प्रभाव नहीं दे पाते। अब आपने जैसा कहा कि कुंभ लग्न की कुंडली है, तो इस लग्न में शुक्र सर्वाधिक योग कारक हुए। SHANI KI DRISHTI के कारण आपको कहीं ना कहीं अपने खान पान पर जरूर जरूर ध्यान देना होगा, मांसाहार और मद्यपान से दूरी बनाना होगा। अगर ये आपने बचा लिया तो SHANI KI DRISHTI से कोई नुकसान नहीं होगा, ऊपर से गुरु की दृष्टि पड़ रही है, निसंदेह कोई ज्यादा समस्या आपको नहीं आएगी। तो अपने खान पान पर ध्यान रखिए, मद्यपान और मांसाहार से दूरी बना करके रखिए, वाणी नियंत्रण में रखिए, बोलने से पहले सोच लीजिए, आपको कतई कोई दिक्कत नहीं आएगी। देवव्रत पांडे जी ने पूछा है, धनु लग्न है, द्वादश भाव में राहु और दूसरे भाव में शनि, लग्न में सूर्य बुध और सप्तम में मंगल, दशम में गुरु, पंचम में चंद्रमा और तीसरे में शुक्र, पाप कर्तरी योग का बुरा फल तो नहीं मिलता जातक को? धनु लग्न है, द्वादश भाव में राहु और दूसरे भाव में शनि, अब लग्न में ही सूर्य बैठे हैं। देखिए निसंदेह यहां भाव को पाप कर्तरी योग लगा है, समझने की बात है, यहां भाव को पाप कर्तरी योग लगा है, लेकिन पापक ग्रहों की गणना में सर्वाधिक कम पापग्रह, कई लोग कहते हैं सूर्य को क्रूर कहा करिए क्योंकि आत्मा के कारक हैं, वो जब ये कहते हैं तो मेरी समझ में नहीं आता उनको मैं क्या जवाब दूं, क्योंकि ग्रह के रूप में सूर्य की गणना मैं पापग्रह में क्यों कहता हूं, इसका बाकायदा मैंने जवाब वीडियो बना करके दिया था और बताया था कि वो राजा हैं और क्रूर का भी, क्रूर भी अगर कोई है तो उसकी अंतिम परिणति पाप ही होगा। समझने की बात है कि हम कहें, इसको उदाहरण से मैंने पूर्व में भी समझाया था कि फलाने व्यक्ति बड़े क्रूर हैं, बड़े पुण्यात्मा हैं, वो फलाने व्यक्ति क्रूर हैं, बड़ा पाप करते हैं। स्वाभाविक सा लगता है कि क्रूर, कोई क्रूर कर्म करेगा तो क्या करेगा। हां, यहां पर आपकी आध्यात्मिक बातें मेरी बिल्कुल समझ में आती हैं जब आप ये कहते हैं कि सूर्य ग्रहों के राजा हैं, सूर्य आत्मा है, जगत की आत्मा है, पिता हैं, उन्हें पाप कहना ठीक नहीं है। यहां पर शास्त्रकारों ने अपना मत दिया है, उन्होंने कहा कि पापग्रह ये हैं लेकिन सबसे कम, यहां तक कि शुक्ल पक्ष और कृष्ण, कृष्ण पक्ष के चंद्रमा से भी कम उनका पाप प्रभाव रखा। तो सीधी सी बात है कि शास्त्रकारों ने भी पाप शब्द का इस्तेमाल जरूर किया, लेकिन उन्हें उनकी गणना पापग्रहों में पूर्णतः नहीं की।
तो यहां पर आपको मैं बता दूं कि सूर्य के लग्न में होने के कारण पाप कर्तरी योग का संपूर्ण बुरा प्रभाव आपको नहीं मिलेगा। एक तरह से देखा जाए तो भाव खाली होता, उस भाव में कोई ग्रह नहीं होता, तो निसंदेह पूर्ण पाप कर्तरी योग। लेकिन यहां पर सूर्य लग्न में बैठकर कारक होते हैं, बुध वहां पर आप बता रहे हैं कि लग्न में ही बैठे हुए हैं। जी हां, बुध भी लग्न में, सूर्य में, सूर्य और बुध लग्न में ही हैं। सीधी सी बात है कि बुध लग्न में दिग्बली हैं, सो पाप कर्तरी योग का उतना बुरा प्रभाव नहीं होगा। अगला प्रश्न आहा, जिनका है उनका नाम लगता है जो सेलेक्ट कर रहे थे उनसे छूट गया है, तो ये जिनका प्रश्न है वो जरा नाम अपना समझ लेंगे, आपका ही ये प्रश्न है। प्रिय दर्शकों, यहीं पर मैं एक बात आपसे कहना चाहता हूं। मैं पिछले दिनों भी आप लोगों से ये प्रार्थना मैंने की थी कि अगर आप प्रश्न लिख रहे हैं तो प्रश्न को हिंदी में लिखिए, आपके प्रश्न के चुनाव की संभावना निन्यानवे प्रतिशत हो जाएगी। दूसरा, प्रश्न को छोटा रखिए, चुनाव की संभावना शत प्रतिशत हो जाएगी। दो ही बात आपको मानना था, ये आप नहीं मानते हैं तो दिक्कत होती है। पहला, प्रश्न को हिंदी में लिखिए, फिर उसको हिंदी में कन्वर्ट करने में या हिंदी में दोबारा टाइप करने में लोगों को दिक्कत होती है, वो उसको छोड़ देते हैं। सब देखिए, इस दुनिया में अपने अपने काम से भागने वालों की कमी थोड़ी है। मैं भी भाग रहा हूं, आप भी भाग रहे हैं, सभी भाग रहे हैं, मैं किसी और को दोष क्यों दूं? तो जब आप उसको ऐसे लिख करके भेजते हैं तो उसको यहां पढ़ने में दिक्कत होती है, उसको कन्वर्ट कराना पड़ता है हिंदी में, तो फिर बहुत दिक्कत होती है, तो उसको छोड़ ही देते हैं लोग, एक एक्स्ट्रा काम बढ़ जाता है। तो उस जगह पर मैं आपको सलाह दूंगा कि आप खुद ही, आपका प्रश्न है, आप अकेले इतना कर सकते हैं, इतनी जिम्मेवारी उठाइए, अपने प्रश्न को हिंदी में लिखिए। एक, दूसरा, प्रश्न को छोटा रखिए, शत प्रतिशत चुनाव की संभावना होगी, तब आप दोष दीजिए कि नहीं चुनाव हुआ। प्रश्न छोटा हुआ, चुनाव अवश्य होगा। अब ये ग्रह यहां बैठा, ये ग्रह, बताइए क्या होगा, मैं छोड़ दूंगा उसको, मैंने मैं क्या बताऊं जब तक कुंडली नहीं देखूंगा। ये सवाल ज्योतिष जिज्ञासा प्रश्न के लिए है, आप प्रश्न पूछ सकते हैं। आप पूरी कुंडली लिख देंगे तो मैं वहां क्या बताऊंगा, सवाल छोड़ने की अपेक्षा छोड़ देंगे उसको हम। तो मैं आपको यही सलाह देता हूं कि प्रश्न छोटा, ये जब मैंने प्रारंभ किया था तब भी कहा था, धीरे धीरे लोग अपने लय में आ गए और उन्हें पूरी कुंडली लिखनी शुरू कर दी। आज तो मैंने किसी की देखा है कि सवाल था, उन्होंने सारे ग्रहों की स्थिति और फिर तीन चार सवाल बाकायदा उन्होंने लिखा। सीधी सी बात है, उनको छोड़ दिया जाएगा। ये सवाल ज्योतिष जिज्ञासा कोई मन में उत्पन्न हो गई है और पूरी कुंडली ही आपके मन में उत्पन्न हो गई है, तो उसमें हम क्या करें। जिज्ञासा उत्पन्न है, पूछिए आप उसको, हिंदी में टाइप करिए और साथ ही साथ छोटा प्रश्न पूछिए। तो ये प्रश्न का नाम यहां छूट गया है, अब जो भी सवाल जिनका है समझ लें इसको। मेरी कुंडली में लग्न से दसम भाव में केतु स्थित है, पर चंद्र कुंडली में दसम भाव में गुरुदेव स्थित हैं, तो क्या चंद्र कुंडली में जो आप योग बता रहे हैं, अमला योग के बारे में ये पूछ रहे हैं, क्या उसका लाभ मिलेगा? जी हां, मैंने बताया था कि लग्न कुंडली से और चंद्र कुंडली से दोनों में से कहीं एक में ये योग बनता हो तो अमला योग का शत प्रतिशत आपको प्रभाव मिलेगा, इसमें कोई दो मत है ही नहीं। तो नाम आपका जो भी हो आप जान लीजिए।
प्रदीप चौहान जी ने पूछा है, मेष, सिंह, कर्क, धनु आदि लग्न में अष्टम भाव में अमावस्या दोष हो, उन पर वक्री देवगुरु की पांचवी दृष्टि हो, अन्य किसी ग्रह की दृष्टि न हो तो क्या प्रभाव में कमी आएगी? देखिए, इसको समझिए, बहुत ज्यादा समझने की आवश्यकता है। यह प्रश्न का जवाब लगभग अभी ऊपर मैंने दिया था। यहां चंद्रमा की स्थिति सूर्य में विलीन हो जाना है, चंद्रमा है मन। अब निसंदेह अमावस्या की स्थिति में जन्मे जातक लगभग केमद्रुम जैसा ही प्रभाव अपने जीवन काल में देखते हैं। इस अवस्था के जातक का मन अशांत अस्थिर होता ही होता है। अब आपने कहा कि और किसी पापक ग्रह की दृष्टि नहीं है, गुरु की दृष्टि है। निसंदेह दुर्योग के अमावस्या नामक दुर्योग के प्रभाव में कमी आ जाना निसंदेह, कोई संदेह ही नहीं है, निसंदेह कमी आएगी। लेकिन यह भी कहना चाहता हूं कि इसका यह मतलब न माना जाए कि अब सूर्य, सूर्य के जद में आए चंद्रमा बली हो गए ना। गुरु की दृष्टि आने के कारण चंद्रमा पर चंद्रमा का जो बेहद कमजोर प्रभाव था, बेहद कमजोर हो गया था जो चंद्रमा, वो गुरु की दृष्टि, भले गुरु वक्री है, लेकिन आपने जिस तरह के लग्न की चर्चा की, अभी थोड़ी देर पूर्व मैंने बताया कि इन लग्नों में गुरु का वक्रत्व नुकसानदेह नहीं है, तो ये जो गुरु की दृष्टि है इसमें कहीं कोई संशय नहीं है कि चंद्रमा के प्रभाव में बल तो आएगा, लेकिन शत प्रतिशत नहीं। अमावस्या का दोष तो तब भी रहेगा, जातक के मन को यह अशांत करने वाला तब भी होगा। ये बात सत्य है। अगला प्रश्न भूपेंद्र सिंह जी का है। इन्होंने पूछा है, तुला लग्न की कुंडली में चतुर्थ चंद्रमा केमद्रुम योग से ग्रसित हैं, तो दसम भाव में बैठे उच्चस्थ गुरु की चंद्रमा पर दृष्टि पड़ने पर क्या केमद्रुम योग भंग माना जाना चाहिए? तुला लग्न की कुंडली में चंद्रमा को आपने कहा कि चतुर्थ भाव में यानी मकर राशि में बैठे हैं। अब मकर राशि में बैठे चंद्रमा पर उच्च के गुरु जो कि कर्क राशि में होंगे, दृष्टि पड़ रही है, निसंदेह चंद्रमा का केमद्रुम योग भंग होगा, क्योंकि उच्च के गुरु की दृष्टि पड़ रही है और केंद्र में दोनों हैं, फलस्वरूप केमद्रुम भंग माना जाएगा, गज केसरी योग का यहां पर निर्माण होगा। अब मैंने इसके बारे में भी बताया था, किसी एक दर्शक ने इस वीडियो के बाद बताया कि आप आ, किसी ऋषि का मत खंडन कर रहे हैं, उन्होंने ये ये भी केमद्रुम योग भंग का बताया, आपने ऐसा नहीं बताया। मेरी समझ में नहीं आया कि मैं उन पर दया करूं या उन पर हंसूं। मैंने सोचा जाने दो, सब कोई ज्योतिषी नहीं है, नहीं समझ पाता। मैंने ऐसा नहीं कहा था कि केमद्रुम योग भंग होने का बस यही इतना सूत्र है। मैंने असल में उस वीडियो में केमद्रुम योग के पीछे के रहस्य का और यह बताया था कि अगर यह दुर्योग है तो खंडन इसका हो जाने के बाद, समाप्त हो जाने के बाद ऐसा नहीं है कि आपको इसका बिल्कुल दुष्प्रभाव नहीं मिलेगा, प्रभाव तो तब भी मिलेगा। कभी-कभी आप लोग वीडियो को बिल्कुल नहीं सुनते और केवल दुराग्रह से ग्रसित होकर के उस पर कमेंट कर देते हैं। साहब, मैं बार-बार कहता हूं कि आपको अगर अधिक आता है तो बहुत अच्छी बात है। मैंने कभी इसका खंडन नहीं किया, मैं सदैव कहा करता हूं मैं विद्यार्थी हूं और विद्यार्थी को बहुत ज्यादा नहीं आता, लेकिन कम से कम सुनिए मैं कहना क्या चाहता हूं, मेरा मत क्या है। आप दुराग्रह के वशीभूत आकर के अगर केवल खंडन करना चाहते हैं तो फिर उसमें क्या मुद्दा है, फिर क्यों समय अपना बर्बाद करते हैं? जब आपके पास ज्ञान है तो यहां उतना मिलना नहीं है आपको, अपना समय क्यों व्यर्थ करते हैं? तो मैंने ऐसा किसी ऋषि का मत खंडन कर दिया, मैंने ऐसा कुछ कहा ही नहीं था। मैंने कहा कि यह परिस्थिति है, इसके पीछे रहस्य क्या है। खैर, तो आपको बता दूं बिल्कुल खंडन हो रहा है, ये केमद्रुम समाप्त माना जाएगा, भंग हो रहा है। लेकिन मैंने तर्क दिया था कि भंग का यह मतलब कतई ना निकाला जाए कि अब इसका दुष्प्रभाव नहीं मिलेगा, यह विकल्प है और विकल्प कमजोर होता है। एक और प्रश्न है जहां पर लगता है चुनाव में फिर यहां पर गड़बड़ी हुई है, नाम छूट गया है, और यह प्रश्न जिनका है नाम ना हो परंतु आपके सवाल का जवाब आपको मिल जाएगा। आपने पूछा है मेरी वृषभ लग्न की कुंडली है और सूर्य लग्न में सात अंश पर है और चंद्र राशि वृश्चिक है जिसके स्वामी मंगल लग्न कुंडली में चौथे घर में है, तो क्या मैं तांबे का कड़ा सूर्य या मंगल को अच्छा करने के लिए पहन सकता हूं? मेरी वृषभ लग्न की कुंडली है, सूर्य लग्न में सात अंश पर है और चंद्र राशि वृश्चिक है। जी हां, आपकी चंद्र कुंडली वृश्चिक होने के कारण आप निसंदेह यहां पर सूर्य को बल देने के लिए कड़ा धारण कर सकते हैं चंद्र कुंडली के आधार पर। हालांकि और ग्रहों का बलाबल पता हो तब देखिए, किसी भी चीज को धारण करने से पूर्व सदैव ग्रहों के बाकी की स्थितियों को पूरी तरह से जान लेना चाहिए। धारण का अर्थ क्या है? अर्थात आपको कोई दवा खिलाई जा रही है। अब दवा खिलाने से पूर्व अगर व्यक्ति का पूरा पूरा जांच न हो, केवल लक्षण देखा और लक्षण शास्त्र के आधार पर दवा खिला दिया, तो कई बार दवा नुकसान कर जाता है। तो पूरी बात जान करके, पूरी ग्रह स्थितियों को समझ करके ही कोई उपाय करे। लेकिन हां, जितनी बातें आपने कही हैं उसके आधार पर आप बिल्कुल कड़ा लो मंगल तांबे का कर सकते हैं हाथ में धारण, कोई दिक्कत नहीं है। नीरज शर्मा जी ने पूछा है, मेरा कर्क लग्न है और लग्नेश दूसरे भाव में अकेले हैं और शनि की दसवीं दृष्टि से दृष्ट हैं, अब मैं यदि पूर्णिमा का व्रत करूं तो कब तक लाभदायक होगा? और पूर्णिमा व्रत को लेकर के मुझे बड़ी शंका है, क्योंकि कुछ लोग पूर्णिमा का व्रत एक दिन पहले कर लेते हैं। इसमें कोई शंका नहीं है, शैव और वैष्णव दो मत है। वैष्णव संप्रदाय उदया तिथि को मानता है। जब आप पंचांग देखेंगे तो वो इस बात को मानते हैं कि आज सूर्योदय से भले 20 मिनट के लिए ही पूर्णिमा हो, तो वो उसको मानते हैं। अगर पिछले दिन 10 बजे के बाद आया है पूर्णिमा और अगले दिन 20 मिनट के लिए ही पूर्णिमा है तो वो उसी को मानते हैं। लेकिन आपका जो व्रत है वो पूर्णिमा में ही चंद्रमा को अर्घ्य दिलाने की बात करता है पूर्णिमा का व्रत। अतः आपको एक दिन पहले वाला मानना चाहिए, क्योंकि दूसरे वाले में पूर्णतः रात्रि तक पूर्णिमा की संभावना बहुत नगण्य रहती है। तो जब आप उस चंद्रमा को अर्घ्य दे रहे होंगे तब प्रतिपदा होगा, तो आपको एक दिन पहले वाला करना चाहिए। एक दूसरा, कब तक करूं तब लाभदायक होगा। असल में इस प्रश्न का एक बड़ा सरल जवाब है कि दवा हम कब तक खाएं? जब तक रोग ठीक ना हो जाए आप तब तक खाइए। फिर भी कम से कम किसी भी व्रत त्योहार इत्यादि का प्रभाव 11, कम से कम विषमांक 11 होना ही चाहिए, इतना तो करिए ही। उदय परमार जी ने पूछा है, मिथुन लग्न में द्वादश भाव में उच्च के चंद्र, केमद्रुम योग में पंचमस्थ वक्री, केमद्रुम योग में, और आगे कहा पंचमस्थ वक्री शनि से दृष्ट विषयोग में है, द्वादशेश शुक्र अष्टम भाव में है और दसम भाव में लग्नेश नीच व दसम भाव में लग्नेश नीच व अस्त हैं, केमद्रुम योग का क्या फल होगा या केमद्रुम योग फल देगा, ये जानना चाहते हैं। मिथुन लग्न में द्वादश भाव में उच्च के चंद्रमा सही है, केमद्रुम योग में पंचमस्थ वक्री शनि से दृष्ट, साहब शनि अगर पंचम में है तो उनकी दृष्टि चंद्रमा पर कैसे पड़ेगी, यह आपसे किसने कह दिया? मैं आपको बता दूं कि SHani KI DRISHTI चंद्रमा पर बिल्कुल नहीं पड़ेगी, चाहे वो वक्री हो या नहीं। कई बार यह भी लोग समझ लेते हैं कि ग्रह वक्री है तो उसकी दृष्टि पीछे से आगे से नहीं। ग्रह वक्रत्व तो बता चुका हूं कि ग्रह वक्री नहीं होता, यह प्रतीत होता है, भान होता है। तो मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले तो यह जान लीजिए कि यहां पर विषयोग नहीं है। दूसरा, आपने जैसा कि लिखा कि केमद्रुम योग है और द्वादशेश शुक्र अष्टम भाव में बैठे हैं, दसम भाव में लग्नेश नीच व अस्त हैं। अब देखा जाए तो शुक्र आपका कहना है कि अष्टम भाव में बैठे हैं तो विपरीत योग, लेकिन शुक्र अष्टम में है, तो मैं यहां पर बता दूं कि केमद्रुम योग भंग तो यहां पर नहीं माना जाएगा और धन भाव के स्वामी होकर के व्यय भाव में चंद्रमा बैठे हैं, सो ये चंद्रमा उच्च के हैं और व्ययाधिक्य की स्थिति, मानसिक अशांति और कई बार दिखावे के चीजों पर व्यर्थ का व्यय कराने वाले होंगे, धन संचित नहीं होने देंगे और जातक कई बार अपनी वाणी के कारण लोगों को शत्रु बनाएगा। इस तरह की परेशानी केमद्रुम के कारण उत्पन्न होगी, यानी धन क्षय अवश्य कराएंगे। सुदेश परस, पराशर जी ने पूछा है, वृषभ लग्न में पंचम भाव में शुक्र चंद्र की युति है, जहां शुक्र नीच का है, क्या फल देगा, जो कि लग्नेश भी है, तथा इसी कुंडली में दसम भाव में शनि, चतुर्थ भाव में सूर्य हैं, यह क्या फल देंगे? अच्छा, वृषभ लग्न में पंचम भाव में शुक्र चंद्र की युति है, जहां शुक्र नीच का है, क्या फल देगा? सीधी सी बात है, लग्नेश का नीच राशि में होना। हालांकि मैं बता दूं कि अगर हम बुध की बात करें तो बुध या तो चतुर्थ में होंगे या, क्योंकि आपने साथ नहीं लिखा है तो या तो षष्ठम में होंगे, आसपास ही होते हैं। चतुर्थ में है तो केंद्र में हुए, केंद्र में होने से नीचत्व तो कहीं ना कहीं कम ही हुआ और फिर खुद ही शुक्र लग्नेश होकर के पंचम में केंद्र त्रिकोण योग बना करके बैठे हैं। हां, लग्नेश नीचस्थ हैं तो कहीं ना कहीं थोड़ी कमी तो आ गई कुंडली में। आगे आपने कहा कि इसी कुंडली में दसम भाव में शनि और चतुर्थ भाव में सूर्य। अब जरा गौर करिए, लग्नेश का नीच राशि में जाकर के बैठना और वो भी चंद्रमा के साथ, ये कहीं ना कहीं दुर्बलता को दर्शाता है चारित्रिक, और सूर्य पर SHAni ki drishti बदनामी की बात को कहता है। सो सबसे पहले तो मित्रता में आपको सावधान रहना चाहिए। नशा इत्यादि करना और गलत संगति, गलत चारित्रिक दुर्गुण आपको बदनाम कर देंगे। अतः इन इस तरह की चीजों से आपको सदैव दूर रहना चाहिए, बचकर रहना चाहिए, ये कहना चाहता है ये ग्रह स्तुति। आप ऐसा करते हैं सुरक्षित रहेंगे। मंजू शुक्ला जी ने पूछा है, वृषभ लग्न में मंगल सप्तमेश होकर दूसरे स्थान पर हैं, सातवें स्थान पर राहु बैठा है और सप्तम भाव को शनि दसम दृष्टि से देख रहे हैं, बृहस्पति पंचम भाव में बैठे हैं, तो क्या गोमेद पहनना चाहिए या नहीं? सूर्य और शुक्र एकादश भाव में बैठे हैं, वैवाहिक जीवन कैसा होगा? वृषभ लग्न में मंगल सप्तमेश होकर दूसरे स्थान पर, सातवें स्थान पर राहु, तो द्वितीय भाव का मालिक सप्तम में, सप्तम भाव का मालिक द्वितीय में मारक हुआ, सातवें स्थान में राहु, वृषभ लग्न में राहु अकारक तो नहीं कहे जा सकते, लेकिन सप्तम भाव में जो राहु बैठे हैं वो नीच राशि में है, यहां बिल्कुल आपको गोमेद नहीं पहनना चाहिए। और मैं बता दूं कि गोमेद और लहसुनिया प्रायः बंगाल में लोग ऐसे ही घूमते फिरते पहन लेते हैं, सर्वथा यह गलत है, सर्वथा यह गलत है। राहु और केतु के रत्न को तो सबसे ज्यादा विचार करके धारण करना चाहिए, जबकि वहां पर ऐसे ही लोग धारण करते हैं। कई बार तो लोग नॉर्मली धारण करते हैं, कुछ नहीं तो राहु केतु पहने हुए हैं, यह गलत है। राहु केतु का रत्न तो सबसे ज्यादा विचार करके पहनना होता है, विशेषकर राहु का, क्योंकि यह सर्वाधिक पापग्रह है, नुकसान पहुंचा देता है। सो बिल्कुल नहीं पहन सकते हैं आप। और दूसरा आपने पूछा कि दूसरा आपने पूछा है कि सप्तम भाव को शनि दसम दृष्टि से देख रहे हैं तो दाम्पत्य जीवन कैसा होगा? देखा जाए तो सूर्य और शुक्र एकादश भाव में, यहां पर शुक्र हो सकता है अस्त भी हो। आपकी कुंडली में बृहस्पति पंचम भाव में बैठे हैं और पंचम भावगत गुरु पर पापग्रह के रूप में दृष्टि केतु की होनी चाहिए, क्योंकि लग्नगत KETU ki drishti पड़ रही होगी गुरु पर, तो ये दाम्पत्य जीवन में कहीं ना कहीं परेशानी की सूचना अवश्य दे रहा है। तो जब भी शादी हो ऐसे लोग की कुंडली मिलाकर के होनी चाहिए। रूबी अमित जी ने पूछा है, मीन लग्न में सप्तम भाव मारक होता है, तो मीन लग्न में सप्तम भाव में अगर राहु, चंद्र और गुरु इन सब की युति हो तो क्या गजकेसरी योग का फल मिलेगा अथवा नहीं? वैवाहिक जीवन सुखी रहेगा या नहीं? जो सुख संपन्नता गजकेसरी के कारण मिलनी चाहिए वो मिलेगी कि नहीं? सबसे पहले तो बता दूं कि मीन लग्न में नहीं, सभी लग्नों में सप्तम भाव मारक होता है। आगे आपने कहा मीन लग्न में सप्तम भाव में अगर राहु, चंद्र और गुरु इन सब की युति है अब सीधी सी बात है कि सप्तम भाव में देवगुरु और बुध कहां बैठे हैं यह भी देखना होगा, क्योंकि गुरु यहां पर केंद्राधिपति दोष से ग्रसित हुए। हां, एक बात आपको बता दूं कि गज केसरी योग है, मैं योग की बात कभी खंडन नहीं करूंगा, ग्रहण और चांडाल भी बनेगा, योग तो है, योग में कोई कमी नहीं है, परंतु गज केसरी योग के प्रभाव में कमी निसंदेह आ जाएगी, क्योंकि योग कारक जो ग्रह हैं वो दोनों के दोनों, विशेष करके देवगुरु बृहस्पति का केंद्राधिपति दोष से ग्रसित होना और राहु के साथ दूषित हो जाना और चंद्रमा का भी दूषित होना, यह योग में कमी अवश्य ला देगा, योग का संपूर्ण प्रभाव नहीं लेने देगा। आदित्य राज डोडिया जी ने पूछा है, मिथुन लग्न की कुंडली में भाग्य और लाभ के कारक देवगुरु बृहस्पति वक्री एवं नीच के होकर के मकर राशि में अष्टम भाव में बैठे हैं, शनि 24 अंश पर परिवर्तन योग बनाकर मीन राशि में बैठे हैं, तो क्या गुरु को बल प्रदान करने करना नुकसान होगा? भाग्य का साथ पाने के लिए क्या उपाय किया जाए? भाग्य के कारक हैं गुरु, भाग्य का साथ पाने के लिए पहले तो आप मंदिर जाया करिए, गुरु का रत्न धारण करने की आवश्यकता नहीं है। गुरु को बलवान करने के लिए मंदिर जाया करिए, इससे कोई नुकसान नहीं है। गुरु इत्यादि की सम, का सम्मान करना मिथुन लग्न में सर्वाधिक इनको कारक नहीं कह सकते। सो आपको मैं यही कहूंगा कि लाभ के कारक और भाग्य का कारक के कारक देवगुरु को बल देने के लिए मंदिर जाना श्रेष्ठ है। सुप्रिया तिवारी जी ने पूछा है, तुला लग्न और तुला राशि के दूसरे भाव में सूर्य मंगल बुध राहु शुक्र की युति है और पांचवें हाउस में शनि एक अंश बाईस कला पर बैठे हैं, क्या मान सम्मान में कमी आएगी? बाकी ग्रहों का प्रभाव कैसा पड़ेगा? देखिए, निसंदेह गुरु शनि यहां पर कमजोर हैं तो डिग्री उनकी दृष्टि भी कमजोर होगी। हां, इनकी दृष्टि सूर्य पर होने के कारण मान सम्मान में कमी, वाणी में कड़वाहट उत्पन्न होना, कई बार थोड़ी परेशानी, सेहत में परेशानी, आंखों से संबंधित परेशानी की संभावना ये अवश्य बना देते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि तुला लग्न और वृश्चिक राशि वहां पर होगी, वृश्चिक राशि में वृश्चिक का स्वामी बैठा है। निसंदेह मैंने कहा था ये इंजीनियरिंग का योग है, जातक को टैलेंटेड या जातिका को टैलेंटेड बना देता है, पर फिर भी वाणी में कड़वाहट अवश्य उत्पन्न होने वाली है। ईसा जी ने पूछा है, तुला लग्न में शुक्र लग्न में है और गुरु चतुर्थ स्थान में तथा मंगल दशम स्थान में, तो कैसा रिजल्ट होगा? गुरु और मंगल दोनों नीच राशि में होकर एक दूसरे पर दृष्टि डालेंगे तो क्या होगा? शनि एकादश स्थान में और चंद्र धनु राशि में, तुला लग्न में शुक्र लग्न में और गुरु चतुर्थ स्थान में। देखिए, सबसे पहले तो बता दूं, कुछ लोग ऐसा मानते हैं कि दो नीच के ग्रहों की दृष्टि आपस में मिले तो नीच भंग हो जाएगा। उन्होंने ऐसा कहा कि माइनस माइनस प्लस हो जाता है। उनकी इस बात में मुझे दिखाई तो पड़ती है क्षमता कि बात में दम है, लेकिन एक और विचारणीय तथ्य सामने आता है कि दो चोर, दो बुरे लोग आमने सामने होकर के साधु हो जाएंगे। इस बात में मुझे बड़ा अजब सा लगता है कि नीच का ग्रह बली होता है, कमजोर नहीं होता दुष्प्रभाव देने के लिए। अब यह कहना कि दो बुरे लोग आमने सामने रहते हैं तो वो साधु बन जाएंगे, थोड़ा अजब सा लगता है। तो ये तो मैं नहीं कहूंगा कि अच्छा फल देने लगेंगे। निसंदेह इस दोनों ग्रहों से कहीं ना कहीं, चूंकि बात तुला लग्न की चल रही तो वैसे भी ये दोनों कारक नहीं है, रिजल्ट में कमी ही मानी जाएगी। जिस भाव के स्वामी है उसमें कहीं ना कहीं कमी लाना, कार्यक्षेत्र में परेशानी लाना इत्यादि काम ही ये करेंगे।
और दीप्ति मिश्रा जी ने पूछा है, सिंह लग्न की कुंडली में यदि शनि 18 अंश के साथ दाम्पत्य भाव में वक्री होकर के बैठे हो तो इसका स्वास्थ्य पर कोई बुरा प्रभाव पड़ता है, जबकि शुक्र लग्न भाव में 13 अंश के साथ मार्गी होकर के मंगल कर्म भाव में 16 डिग्री के साथ मार्गी हैं, क्या इससे विवाह में दिक्कत होगी? जी हां, विवाह में विलंब होगा। पति उम्र से कई बार बड़ा हो जाता है और विलंबित विवाह की स्थिति होती है और लग्न पर शनिदेव की दृष्टि हर कार्य को विलंबित कराने वाला होगा। निसंदेह यहां पर शश महापुरुष योग है, क्योंकि सिंह लग्न की आप बात कर रही हैं और आपका कहना है कि शनिदेव सप्तम भाव में बैठे हैं तो दिग्बली होकर के लग्न को देख रहे हैं, लेकिन कार्य विलंब से ही सब कुछ कराएंगे। दाम्पत्य में भी विलंब और हो सकता है दाम्पत्य जीवन में थोड़ी परेशानी भी आए। तो प्रिय दर्शकों, आज के लिए बस इतना ही। इतने ही प्रश्नों को लेकर के मैं आप सबके सम्मुख उपस्थित हुआ था। जो बातें मैंने आपसे कही है उसका आप ख्याल रखिएगा। पुनः अगले सप्ताह इस विषय को, इस कार्यक्रम को लेकर के आप सबके सम्मुख उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।